हेलो गाइस, आज के दिन अगर आप मार्केट को अगर गौर से देखोगे तो आपको दो तरीके का मार्केट देखने को मिलेगा। वहाँ पे देख सकते हैं कि आपको Nifty 50 जो है यहाँ पे नेगेटिव में देखने को मिलेगा, करीब करीब जो है 43 पॉइंट जो है यहाँ पे नेगेटिव में क्लोज दिया है। वहीं पे bank Nifty और fin nifty को अगर आप देखोगे यहाँ पे तो 24 पॉइंट जो है fin nifty ग्रो किया है 0.13% और bank Nifty जो है यहाँ पे 116.0.28% जो है यहाँ पे ग्रो किया है। तो आखिर इसका रीज़न क्या है? देखिए, अगर हम bank Nifty को अगर ओपन करके देखते हैं, देखिए bank Nifty और fin nifty जो है एक ही खेत की मूली है, थोड़ा बहुत जो है फ़र्क है सिर्फ जो है। अगर दोनों का चार्ट भी ओपन करके देखोगे, देख लो इसका चार्ट देख देख लीजिए आप, और यहाँ पे मैं fin nifty का भी चार्ट ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। देखिए एकदम similar same to same pattern जो है आपको fin nifty और bank Nifty में देखने को मिलेगा। तो हम जो है यहाँ पे बैंक, bank Nifty को मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए bank Nifty में जो ओवरव्यू में जाएंगे और bank Nifty में अगर आप मेजर स्टॉक अगर bank Nifty का देखोगे तो सबसे बड़ा जो वेटेज रखने वाला स्टॉक है वो यहाँ पे है एच डी एफ सी, और सेकंड पे आता है आई सी आई बैंक और साथ, साथ में जो है एस बी आई बैंक, और तीसरे चौथे नंबर पे आता है कोटक महिंद्रा बैंक। अब सबसे बड़ा जो इन Nifty 50 में जो सबसे बड़ा जो स्टॉक है, सबसे बड़ा मार्केट कैप वाला स्टॉक, वो यहाँ पे आता है H D F C bank, वो यहाँ पे पॉजिटिव में रहा है। साथ में जो है एस बी आई भी जो है आज यहाँ पे पॉजिटिव में रहा है और कोटक महिंद्रा बैंक भी जो है आप पॉजिटिव में रहा है। इसके वजह से जो है यहाँ पे आप देखोगे तो इन एक दो तीन H D F C, S B I और कोटक महिंद्रा और साथ में इंडसलैंड बैंक। इंडसलैंड बैंक को तो आप छोड़ दीजिए, लेकिन आपको ये H D F C, S B I, Kotak Mahindra bank को देखना है। ये तीन ही बैंक जो है इस nifty बैंक को जो है आज के दिन संभाल के रखे हैं और इसको जो है पॉजिटिव में क्लोज कराए हैं। वहीं पे अगर आप Nifty 50 को अगर आप ओपन करोगे और Nifty 50 का जो मेजर स्टॉक्स हैं वो कौन से है, सबसे बड़ा वेटेज रखने वाला जो स्टॉक है वो यहाँ पे है रिलायंस इंडस्ट्रीज़, और सेकंड नंबर पे जो आता है वो T C S, S D F C. लेकिन और जो मेजर स्टॉक्स हैं वो यहाँ पे आज के दिन जो है नेगेटिव में रहे हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देखोगे ये तो H D F C bank है, लेकिन ठीक है यहाँ पर रिलायंस इंडस्ट्री जो सबसे वेटेज रखने वाला जिस जो है, अगर बाकी सब अगर नेगेटिव में भी रहें, अगर खाली रिलायंस अगर पॉजिटिव में चला जाए, पूरा बैंक पूरा Nifty 50 को जो है वो खींच के पॉजिटिव में लेके आ सकता है। इतना जो है इसके पास पावर रहता है रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के पास। तो वहीं पे अगर आप देखोगे तो रिलायंस इंडस्ट्री जो है यहाँ पे zero point twenty four percent minus में क्लोज़ किया है। साथ में इन्फोसिस जो है यहाँ पे माइनस में क्लोज़ किया है। हिंदुस्तान यूनिलीवर जो है माइनस में क्लोज़ किया है। वहीं पे यहाँ पे आई सी आई आई बैंक जो है यहाँ पे माइनस में क्लोज़ किया है। तो इसके वजह से जो है क्या हुआ है कि आज के दिन जो है यहाँ पे यहाँ पे जो है ये Nifty 50 जो है यहाँ पे पॉजिटिव में जो है क्लोज नहीं कर पाया। वहीं पे अगर अगर यहाँ पे आज ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे दो अदानी के स्टॉक हैं। अगर अदानी का स्टॉक यहाँ पे आप देख सकते हो, अदानी इंटरप्राइज जो है यहाँ पे करीब करीब 14.64% जो है यहाँ पे आज के दिन ग्रो किया है, करीब 230 पॉइंट। और एक अदानी का स्टॉक है, वो कहाँ गया, अदानी पोर्ट्स, वो भी जो है 1.41% जो है ग्रो किया है। अगर आज के दिन अगर ये दोनों अदानी के पोर्ट, ये दोनों अदानी के जो अदानी पोर्ट्स और साथ में अदानी इंटरप्राइज है, अगर ये दोनों अगर आज के दिन फॉल करते ना, तो आज के दिन जो है यहाँ पे bank Nifty का, ए, bank Nifty बोल रहा हूँ, Nifty 50 का तो वाट ही लग जाता, बहुत ही ज़्यादा जो है आज के दिन फॉल कर देता अगर अदानी का वो दो स्टॉक अगर यहाँ पे माइनस में चल रहे होते। लेकिन यहाँ पे बस बहुत ही किस्मत वाली बात है यहाँ पे Nifty 50 के लिए कि यहाँ पे जो है वो जो है यहाँ पे पॉजिटिव में रहे और मार्केट को भी जो है बाद में जो है यहाँ पे थोड़ा बहुत जो है पॉजिटिव में जो है क्लोज कर पाए हैं, वरना बहुत ही ज़्यादा जो है आज के दिन जो है यहाँ पे नेगेटिव में रहने वाला था। ठीक है, तो बस यही था आज का, बस यही मुझे बताना था। आपको वीडियो कैसा लगा, ऐसे वीडियोस और देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिए। Good luck.